हेलो फ्रेंट्स आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वाग अपते हैं दिनके हम कॉन्वेक्स फंक्चन के कुछ थियोरम पढ़ चके हैं और ये लेक्चर नमबर फाइव थे तो इसमें भी हम कुछ थियोरम पढ़ेंगे जो कि कॉन्वेक्स से रिलेटेड होंगी और उनके प्रूफ पढ़ेंगे तो थियोरम है हमारे पास फ्रेंश है इससे हमारे पारे पुराने वाली वीडियों को देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर सकते हो लिंक आपको मिल जाएगी या फिर आप मैं इसका आपके लिए एक प्लेलिष्ट बना दूंगा जिसमें आप चेक कर सकते हो कि हर जो सेक्शन है उसका नमक्रम वाइज मिल जाए यह लेक्ट्चर है वह एक ओर में मिल जाए आपको उसके बाद थोरा में प्रेंश लेट एस एंड टी आर टू कॉन्वेक्स सेट टू कॉन्वेक्स सेट देन अलपा एस प्लस बीटर टी इस आल्सू कि अकॉन्वेक्स सेट जहां पर एलफा एंड बीटर है वह ब्लॉंग्स टू आर एंड को नेचर रिया लंबर है तो फिर यह हमें सो करना है तो फिर इसको प्रूब करते हम तो इसके लिए क्या क्या हमने लेट एक्स जो है कोई सेट है वह किस तरह का सेट है एलफा एस प्लस बीटर टी इसमें जो पॉंट्स हैं उन पॉंट्स के सेट को एक्स जो कर रहा है फ्रेंट्स नाव हमने एजूंग किया नाव लेट एक्स ब्लोंग्स टू एलफा एस स्वरी एक्स न ब्लोंग्स टू एंद एक्स टू ब्लोंग्स टू यह हमने एजुम क्या कि जो X1 और X2 जो है को इसके दो पॉंट से हमने यह एजुम कर लिया अब इसको हमें अगर convex हो करना है तो convex हो करने के लिए क्या सो करना होगा लेंबडा X1 प्लस बन माइनस लेंबडा एक्स टू बिलॉंग्स टू एक्स हमें यह सो करना होगा फिरस अफिरस हमारे पास कुछ कंडिशन से दिया हुआ है कि हमारे पास S and T are convex set है तो S and T are convex set है S convex set है और T convex set है यह हमें हमें से या देखना है अब जो कि फिरस हमने एजूंग क्या है वह क्या है जो X1 जो है X इसका पॉंट है और X2 जो है वह इसका पॉंट है तो X1 को हम किस फॉर्म में लिख सकते हैं X1 को लिख सकते हैं अलफा S प्लस अलफा S1 प्लस बीटा T1 जहां पर X1 और X2 जो हैं वह convex set के कुछ पॉंट पर हमारे पास value जह है और X2 को भी किस तरह से लिख सकते हैं अलफा S2 प्लस बेटा T2 यह लिख सकते हैं नाओ लेम्डा X1 प्लस 1- लेम्डा X2 बराबर हो गया लेम्डा X1 क्या है यह रहा हमारे पास अलफा S1 प्लस बीटा T1 प्लस बन माइनस लेम्डा यह हो गया हमारे पास X2 अलफा S2 प्लस बीटा T2 यह हो गया हमारे पास अब यहां सेम क्या लिख सकते हैं फिर्श लेम्डा एल्फा एस बन प्लस लेम्डा बीटा टी वन प्लस बन माइनस लेम्डा एस टू प्लस बन माइनस लेम्डा बीटा टी टू अब यह हो गया फिर्श हमारे पास अब यहां फिर्श हम क्या कर रहे हैं एन फार और अफा मोई रोगा को लेरे रहे खुंट हो यहां मैंद्दा कुम स्वह से यहां स्वह सब स्थाएशन और वुयह सब्सारी कुम स्था रोगा स्था रोग एदत यह तो ऐशन ही वशन हर्प्रम करना बाने स-Cलम से धाg अधितव यहाँ पर यहां पर यहां पर बीटा को ममल लिया है तो यहां से और यहां शनाया गए तो लंब्रा टीवरी धन गैंट्स बंद माइनस लंड़ीरया गया यहां यहां गया गण। अप्रेंस हमारे पास S1 जो है वो convex set है, S2 जो है convex set है, तो lambda S1 plus 1 minus lambda S2 भी जो होगा, वो S1 का ही एक part हो, तो lambda S1 dash ले दिया इसको, plus beta इस तरह से ये भी, lambda T1 plus 1 minus lambda T2 ये जो points है, हमारे पास T1 और T2 जो है T1 के points है, तो उस condition में lambda T1 plus 1 minus lambda T2 जो होंगे, वो TK को points होंगे, तो ये ह हो गया, lambda S1 dash plus beta T dash, ये हो गया, तो यहां से imply कर गया, friends, ये जो set है, imply, ये इसी जो सम था है, lambda X1 plus 1 minus lambda X2 जो इसी form आ गया, imply, lambda S1, sorry, lambda S plus 1 minus, sorry, lambda S plus beta, sorry, alpha S plus beta T is convex set, मैंने कुछ terms जो बता ना भूल गया था, मैं यहां पर बता देता हूँ, कि हमारे पास S and T जो है, convex set थे, तो फिरस alpha S plus beta T में जो point होंगे, वो इस तरह से होंगे, इसमें कि कोई point 1 point इसका होगा और दूसर point इसका होगा, तो alpha S1 plus beta T1, इस तरह से लिए, जहां पर ये S1 और S2 के लिए, ये X यानि कि जो, ये बराबर अगर X ले, तो इस तरह कि ये S1 और S2 के अलग-अलग value के इस पूरे set को so करेगा, अब फिर next lecture देखने के लिए, आप मेरे video के description में जा सकते हैं, और अगर आपको related कोई problem होता है, हम उसे contract कर सकते हो, मेरे contract numbers है, 9460689761, यह फिर मेल कर सकते हो, h i t e s h m e n a 00155 at the rate, gmail.com, थैंक यू फ्रेंद्स